Hello friends, welcome back to channel. आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास नंबर 44 प्रदोष दास गुप्ता के बारे में 1912 से उन्नीस दो हज़ार सोलह तक 2006 तक। प्रख्यात मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता का जन्म कब और कहाँ हुआ? 1912 ईस्वी में ढाका, बांग्लादेश की कैपिटल में हुआ। Calcutta Group 43 1943 में बना। भारत में यथार्थ में आधुनिक कलाकारों का सर्वप्रथम ग्रुप ग्रुप था Calcutta group. Calcutta group 43 की स्थापना किसने और कब की थी? मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता ने 1943 ईस्वी में। Calcutta Group 1943 की स्थापना कहाँ हुई? कलकत्ता में। बंगाल दुर्भिक्ष के समय कौन सा ग्रुप स्थापित हुआ था? Calcutta group 43। Calcutta group के कुल कितने कलाकार थे? Calcutta Group में सिर्फ आठ कलाकार थे। पहले प्रदोष दास गुप्ता, सुबोध टैगोर, Gopal Ghosh, नीरद मजूमदार, Hemant Mishra, परितोष सेन, रथिन मिश्रा और जैनुअल अबेदीन। Calcutta Group की प्रथम प्रदर्शनी मिसेज कैसी के प्रयत्नों से कब और कहाँ आयोजित की गई? 1944 मुंबई में। Calcutta Group की दूसरी प्रदर्शनी कब और कहाँ आयोजित हुई? 1945 मुंबई में। Calcutta Group की तीसरी व अंतिम प्रदर्शनी कब और कहाँ आयोजित की गई? 1950 में progressive artistic group Mumbai 1947 में स्थापित हुआ था के साथ मुंबई। प्रदोष दास गुप्ता ने मूर्तिकला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? आरंभ में कलकत्ता में ही हिरणमय राय चौधरी के निर्देशन में। बंगाल स्कूल की रुद्रीबंध परंपरा के विरुद्ध किसने वर्ष 1943 ईस्वी में Calcutta Group की स्थापना की? प्रदोष दास गुप्ता ने।
प्रदोष दास गुप्ता ने अपने शिल्पों को अधिकांश किस माध्यम से बनाया? कांस्य, प्रस्तर व टेराकोटा। प्रदोष दास गुप्ता के प्रमुख शिल्प है माँ की गोद में सीमेंट में बनाया गया, जय हिंद कांस्य में, टेराकोट कैडोलेंस कांस्य, सनबाथिंग्स कांस्य and bride. Gopal Ghosh. Gopal Ghosh, इनका जन्म 1913 ईस्वी और मृत्यु 1980 ईस्वी में। Gopal Ghose का जन्म कब और कहाँ हुआ? 1913 में कलकत्ता, पश्चिम बंगाल। Gopal Ghose ने वर्ष 1935 में government college of arts and crafts Jaipur में पेंटिंग में डिप्लोमा प्राप्त करने के पश्चात government college of art and crafts Chennai में किसके निर्देशन में कला शिक्षा प्राप्त की? देवी प्रसाद राय चौधरी। भारतीय आधुनिक दृश्य चित्रण के जन्मदाता हैं Gopal Ghose. भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग्स के जन्मदाता हैं Gopal Ghose. Calcutta Group के बोही बोहीमियन कलाकार थे Gopal Ghose. Hemant Mishra 1917 में जन्म हुआ और 2009 में मृत्यु। Hemant Mishra का जन्म कब और कहाँ हुआ? 13 अक्टूबर 1917 में हुआ, Sivasagar, Assam में। Hemant Mishra Calcutta Group के सदस्य चुने गए 1950। Hemant Mishra Calcutta Group के सदस्य चुने गए 1950। Hemant Mishra की कला पर किस कलावाद का प्रभाव था? अत्यर्थवाद। Hemant Mishra की कला पर किन यूरोपीय कलाकारों का प्रभाव था? डॉली और एर्न्स्ट। Hemant Mishra के कुछ प्रसिद्ध चित्र हैं primitive air, was on fire, echo of a song तथा द परस्यूशन, द फेडिंग इत्यादि। Hemant Mishra द्वारा लिखित पुस्तकें भारतीय चित्रकला 1978, रूपार अंतरार रूप 1990 तथा दिखोलुइट अरु सागर। नीरद मजूमदार 1916 से 1932 1982। नीरद मजूमदार का जन्म कब और कहाँ हुआ? 11 मई 1916 कोलकाता में हुआ। प्रसिद्ध बंगाली उपन्यासकार कमल कुमार मजूमदार के छोटे भाई थे नीरद मजूमदार। नीरद मजूमदार की छोटी बहन शानू लहरी की प्रसिद्धि किस रूप में है? चित्रकार व कला शिक्षक। भारत की सर्वप्रथम व प्रमुख महिला पब्लिक आर्टिस्टिक थी शानू लहरी। विश्व की सबसे ऊँची सार्वजनिक कला पब्लिक आर्ट का उदाहरण है द स्पीयर ऑफ डबलिन या मॉन्यूमेंट ऑफ लाइट। किसने अपने चित्रों में देवनागरी लिपि का प्रयोग किया? नीरद मजूमदार ने। किस कलाकार ने आकृतियों के साथ चिन्हों व अक्षरों को अपने चित्रों में संयोजित किया? नीरद मजूमदार। भावेश चंद्र सन्याल 1902 से 2003। बी सी सन्याल का जन्म कब और कहाँ हुआ? 22 अप्रैल 1902 को धुबरी, Assam में। किस कलाकार को कला का सम्राट, grand old man of the art कहा जाता है? B C Sanyal. B C Sanyal ने कला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? Government college of the art and craft Calcutta Calcutta में पर्सी ब्राउन व जेपी गांगुली के निर्देशन में। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में लाला लाजपत राय की आवाक्ष प्रतिमा बस्ट साइज मूर्ति किसने बनाई? वीसी सन्याल ने। उन्नीस सौ सैंतीस में लाहौर कॉलेज ऑफ आर्ट की स्थापना किसने की? बीसी सन्याल ने।
भारत विभाजन के पश्चात बीसी सन्याल अपनी पत्नी स्नेहलता सन्याल, गजल गायिका व रागकर्मी व अपनी पुत्री अम्बा सन्याल प्रसिद्ध कॉस्ट्यूम डिजाइनर, जिन्हें 2008 में संगीत नाटक अकेडमी का अवार्ड रंगमंच सज्जा के लिए दिया गया था, के साथ कहाँ आ गए? दिल्ली आ गए थे। सन्याल ने अपना स्टूडियो कहाँ खोला? नई दिल्ली स्टेट गोल मार्केट में। नई दिल्ली में गैलरी 26 की स्थापना किसने की थी? बीसी सन्याल ने। 25 मार्च 1949 ईस्वी को नई दिल्ली में दिल्ली की दिल्ली शिल्प चक्र की स्थापना किसने की थी? बीसी सन्याल ने। बीसी सन्याल को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया था? 1984 ईस्वी। दृश्य कला में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार Lalit Kala Akademi fellowship for life time BC Sanyal को कब दिया गया? 1980 ईस्वी में। 1997 में ईस्वी में बनी film dance of the wind में किस कलाकार ने अभिनय किया था? बीसी सन्याल ने। 1998 ईस्वी में बीसी सन्याल की आत्मकथा द वर्टिकल वुमन किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? ललित कला एकेडमी, नई दिल्ली। सन्याल का निधन कब और कहाँ हुआ? 9 अगस्त 2003 को 102 वर्ष की उम्र में दिल्ली। बीसी सन्याल थे चित्रकार, तत्पश्चात मूर्तिकार। शिव की मुख्य कृति किसकी प्रसिद्ध चित्र है? बीसी सन्याल की। शिल्पी चक्र, नई दिल्ली 1949। भारत विभाजन के पश्चात पश्चात पाकिस्तान से भागकर दिल्ली आए कलाकारों ने नई दिल्ली में स्थापना की शिल्पी चक्र की। शिल्पी चक्र की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? 25 अप्रैल 1949 को। कब हुई थी? 25 अप्रैल 1949 को। शिल्पी चक्र की स्थापना किसने की थी? बीसी सन्याल ने। शिल्पी चक्र के अन्य सदस्य थे यामिनी राय, धनराज भगत मूर्तिकार, प्राणनाथ मागो, कंवल कृष्ण, के सी के एस कुलकर्णी, देवयानी कृष्ण, कंवल कृष्ण की पत्नी, जया आपा स्वामी, राम कुमार, सतीश गुजराल तथा रामेश्वर बूता। शिल्पी चक्र की प्रथम प्रदर्शनी कब और कहाँ आयोजित की गई? 1949 में जनपथ मार्ग, नई दिल्ली। शिल्पी चक्र के किस सदस्य के ऊपर अभिव्यंजनवाद तथा प्रभाववाद का प्रभाव रहा? के एस कुलकर्णी। शिल्पी चक्र के किस सदस्य ने मूर्ति कला की परंपरा में परिवर्तन का सूत्रपात किया? धनराज भगत। शिल्पी चक्र के किस सदस्य ने विशाल भू अंचल और उसमें फैली पर्वत श्रृंखला का चित्रण किया? जय अप्पा स्वामी ने। शिल्पी चक्र का वह सदस्य जो दृश्य चित्रकार था? राम कुमार। शिल्पी चक्र का कौन सा सदस्य ग्राफिकार था? कृष्ण खन्ना। बीसी सन्याल के कुछ प्रसिद्ध चित्र हैं द फ्लाइंग बिजुक, चरवाहा, निराश और शांति का मार्ग, उखड़े हुए, गोल मार्केट में भिखारी, कलकत्ता की सड़क पर विश्राम करता सपेरा, निजामुद्दीन के मेले में, धौलाधार पर्वत श्रृंखला, पर्दे से ढकी नारी, माँ व बच्चा इत्यादि। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, नोट्स प्रिपेयर करके रिवीजन करें। Thanks for watching us.